मानी सवापती महोदे आज जब हम लोग इस काल खंड में खड़े हुए हैं तो मुझे लगता है कि जब मैं कशुरा वस्था में था और शीराम जन भूमी का अंदोलन प्रारम हुआ था उस महान यग्य में जिसमें करोडों लोगों ने कई पीडियों तक अपनी आहुती दी उसकी पून आहुती देखते हुए देखना अपने आप में एक बहुत सुख़ दनभा होता है और ये काल इसलिए भी अधिक महत्पून है कि ये भारत के अमरत काल का ही काल खंड नहीं है बलकि शीराम मंदिर के माध्यम से शताब्दियों से सोई हुई भारत की चेतना के पुनह उठकर अग्रसर होने और विश्व को नया संदेश देने का एक संदिकाल भी है और इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि मेरे मन में एक भाव आया कि ये ऐसा काल था जिसमें बहुत कुछ असंभो लगने वाली चीज भी साकार रूप धारण हुई है तो मेरे मन में ये भाव आया कि मानो अक्षर सभी पलट गए भारत के भाल के साकार हुआ सपन हर बला को टाल के नए छितिज उभर रहे हैं अमरत काल के और दिव दर्शन हो रहे हैं स्री राम लाल के मनेवर भगवान राम उस भारत की स्वा की अनभूती है जो भारत के सुतनता के बाद निश्चित रूप से प्रकट होनी चाहिए थी जो अनादिकाल से भारत में उत्तर से दक्षन तक उत्तर में यदि गुरु गोविन सिंग्जी ने गुरु मुखी में रामावतार लिखा तो दक्षन में तमिल में कंबन रिशी ने वही रामावतारम नाम से ही लिखा तो बंगला में कृतिवास ने रदी लिखा तो हिंदी में तुलसी दास ने लिखा तो उत्तर दक्षन पूरब पश्यम से सब तरफ भारत के प्राण को अनुप्राणित करने वाला यह तत्व था इसी लिए महात्मा गांधी ने भी जिस समय स्वतंता अंदोलन की शुरुवात की तो अपना राजनेतिक दर्शन राम राज्य और प्रतिदिन का भजन रखा था रगोपति रागव राजा राम अंतिम शब्द रखा था हे राम परंतु हे राम मैं यह कहना चाहूंगा उन राम को भी प्राण प्रतिष्ठित करने में इतना संगर्ष करना पड़ा जो भारत के समाज से लेके आध्यात्म और मन तक विद्यमान थे जिसे हम लोग उस अंदोलन के समय कहते थे कि ये तन प्रभु राम का मन प्रभु राम का तो हर चण बोलिये जैश्री राम की आस प्रभु राम की श्वास प्रभु राम की तो प्रतिष्ठ बोलिये जैश्री राम की मगर आगे समस्या ये थी तो हम कहते थे शासन चलाए चाहें सीने पर गोलियां परवाह नहीं कीजिए शरीर और प्राण की आएं आपदाएं विपदाएं भले कितनी बनाएंगे हम मंदर सौगंद शरीराम की और आपदाओं विपदाओं को पार करते हुए वह सौगंद आज पूर्ण हुई इसके लिए अनेका नेक लोगों ने बलिदान दिया देवी दीम पांडे जी से लेके सरदार फकीर सिंग से लेके हजारों संतों से लेके कारसेवकों तक और कोठारी बंधुओं तक परन्तु मैं एक बात कहना चाहूंगा मैं इस विशय पे कोट करना चाहता हूं 2003 के नोबल पुरसकार विजेता वी अस नाइपॉल ने किताब लिखी थी भारत के बारे में इंडिया वूंडिट सिविलाइजेशन उन्होंने का भारत एक विजित देश है जहां पर कि अपनी संस्कृति को आगहात करने वाले विशय को पढ़ाया जाता है और आगहात करने का प्रयास किया जात प्रताबदियों के तो विप्रीथ पक्ष के पास कोई उधारन नहीं थे हमने फॉरेंट टेविलर्स के उधारन कोट किये विलियम फिंच नाम का ब्रिटिश टेविलर आया 161020 के आसपास उसने कहीं पर मस्जिद का उलेक नहीं किया सिर्मंदिर का उलेक किया फ्रेंच टे तो जो पहली फाई आर अफिशली दर्ज हुई है नवंबर 1858 में फैजाबाद के ठानेदार को रिपोर्ट दी गई है कि 25 निहंग सिखों ने आकर कबजा कर लिया है यग्यहवन किया है और मस्जित जनमिस्थान के सब तरफ राम राम लिख दिया और जानते हूं उस पे विशय को इतना बढ़ाया गया और स्वतंता के बाद मैं एक बात कहना चाहता हूं 22 दिसम्बर 1949 की रात को जब फ्री राम लला प्रकट हुए उसके बाद यह ध्यान देने हो गया बात है यह समुदायों के बीट के संगर्श का विशय नहीं था यह भारत के सभिमान का हृँ गए थे तब संपरसुनी वकट उसमें पहरुकार बना जियो कुछ सेकुलिरिस्टोंने संजाया कुछ डेट्स ने समझाया और इसका उलेक किया कि मुछ्मद स साबने के सब्सक्रान का भी चलते हुए भारत के साविवान का विशय यह इसका प्रतीग बना परन्थ उ पताना चाहता हूँ हम जब जब सत्ता में आये 1991 में कल्यान सिंग जी की सरकार ने आकर सरसट एकड़ भूमिका अधिग्रण किया उसके बाद याद करिए खुदाई पर रोक लगा दी गई थी तो अटेल जी की सरकार आई तो नई टेकनोलोजी आ गई ग्राउंड प्रेटरे में और उसके अंदर जो साक्षे निकले उसी से 30 सितंबर 2010 का लखनो बेंच उपलाबाद आई कोट का जज्ज्मेंट आया जिसने गर्ब ग्रेशी रामलला विराजमान को दिया अब जब मोदी जी की सरकार आई तो क्या अंतर था विशे सुप्रीम कोट में आ चुका था तो हमारी सरकार ने आने के बाट अगर 60 साल उसमें लगे थे हो सकता 50 साल इसमें भी लग जाते क्योंकि बहुत से लोग वकील का चोला ओड़कर खड़े हो कर ये भी कहते थे फ़ला साल के पीछे ले जाईए इस जजज्मेंट को मगर मोदी जी की सरकार ने आने के बाट 24 7 सेवन लगाकर सारे के सारे जो डॉकुमेंट्स थे उनका केवल दो तीन वर्षों में ट्रांसलेशन किया और उसके बाद जाके कोर्ट में अर्जी लगाई कि डे टू डे हीरिंग होनी चाहिए क्योंकि हमारी सरकार तो उसमें विचार करती थी कि हनु मानते ही परसा करिपुन क्रीन ही प्रणाम राम काज कीने बिनुव मोह कहां विश्राम और फिर आपने देखा कि वो जब जज्जमेंट आया और ये भी एक सुखत संयोग देखिए कि मानेवर हमसे टीबी डिबेट में अक्सर बहुत पूछा जाता था कि आ गए भाजपा वाले कहते हैं राम लला हम आएंगे मंदीर महीं बनाएंगे तारीख नहीं बताएंगे महदे राम का मंदिर कोई अमारत नहीं थी ये भारत की भविता का अगास था और वो तारीख कोई तारीख नहीं थी वो काल की गति थी और वो तारीख क्या थी मैं बताना चाहता हूँ जब रामलला इस बंदिर में आए हैं तो वो तारीक आई है चार करोड गरीबों को घर लेकर आई है ग्यारा करोड लोगों के लिए शोचाले लेकर आई है चोवन करोड लोगों के लिए जंधन अकाउंट लेकर आई है हर गाओं में बिजली हर गाओं में सड़क लेकर आई है और इतना ही नहीं हर राज्य में एरपोर्ट लेकर आई है समुद्र पे सबसे बड़ा सेतु अटल सेतु लेकर आई है और चिनाब नदी पे दुनिया का सबसे उचा पुल चिनाब का पुल लेकर आई है highest FDI लेके आई है, highest foreign exchange reserve लेके आई है, fastest growing economy लेके आई है और जनाब फिल्म का डायलॉग होता था तारीक पे तारीक तारीक पे तारीक वाला Indian पैनल कोट को तारीक का हिस्सा बनाकर भारती न्याय सहिंता लेके आई है, जो तीन साल के अंदर सारी तारीकों को खतम कर देगा मगर महुदय ये तारीक का रास थोड़ा और गहरा है, क्योंकि जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होनी थी तो तारीक वो होनी थी कि प्रधान मंत्री को जाना था यानि तारीक उसका इंजार कर रही थी कि ऐसा प्रधान मंत्री आएगा, जो उस दिन आकर प्राण प्रतिष्ठा करेगा और वो प्रधान मंत्री भी कैसा होगा, जो की पूरे रास्ट का सपोर्ट लेकर, हाँ बोलने प्लीज, अरे भाई बोलने जना देश लेकर आया होगा, और दूसरी बार भी लेकर आया होगा, जो अपने घोशना पत्र में ये लिख के लाया होगा, कि हम राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, हम निर्मार का मार प्रशस करेंगे, यानि 140 करोड लोगों के जना देश के साथ वो तारीक आन वाला था जो संकल्ब लेकर 11 दिन की तपस्या करें, और मैं महुदे एक और बात कहना चाहता हूँ, 11 दिन नारियल का पानी पीके हम में से कितने लोग तपस्या कर सकते हैं, महुदे वो जिस जो हर नवरात ऐसे रहता हो, उसी के तपस्या का वो अभ्यास होगा, और मैं बत यह उपवास रखने का, इसलिए 11 दिन शास्की कार रखते हुए भी वो उपवास कर पाए, ऐसे व्यक्तिकी पृतिक्षा थी तारीक को, और फिर दक्षन में जाकर, चाहे नासिक हो, और फिर चाहे गुर्ययूर का मंदिर हो, अथवा रामेश्वरम में खड़े होकर, जब प्रधान मंत्री जी 22 कुओं के जल से इसनान कर रहे थे, जो भारत के संपून छेतर का प्रदेतु करते हैं, तो यह संदेश था धुर दक्षन शिरे पर खड़े होकर, कि देखिए ये राम है जो घटगट में व्यापत है पूरे उत्तर से दक्षन तक, और उस तपस्या से प्रकट होने के बाद उस प्रधान मंत्री की दरकार थी तारीक को, क्योंकि राम का काज कौन कर सकता है, गोसामी जी लिग गए हनुमान चालीसा में, सब पर राम तपस्वी राजा, जिनके काज सकल तुम साजा, अगर राम तपस्वी राजा थे, तो तपस्वी प्रधान म मंत्री भी होना चाहिए था वो करने के लिए और इस तारीख का इंजार था तारीख का ये राज समझने के लिए हम आपको समझाएंगे भी तो शायद आप नहीं समझ पाएंगे और इसी लिए मैं कहना चाहता हूं कि इतना ही नहीं महत्पुर्ण बात ये थी कि सबकुष शान्ती और सवहार से निपड़ गया जब राम मंदिर का मुद्दा उठा था तो कितने प्रकार की सीज़े होती थी इसके लिए हमें निश्चित रूप से सरकार प्रधान मंत्री को धन्यवाद देना चाहिए पूरे दे मुझा का प्रताब था और इतना ही नहीं महुदे अबू धावी में भी मंदिर बनने जा रहा है मुझे लगता है भारत के लिए अमरतकाल में सांस्कृतिक गोरों का इस से बेहतर काल नहीं आ सकता था कि राम मंदिर भी बन रहा है और अबू धावी में भी मंदिर बन रहा और मैं एक और बात कहना चाहता हूं मोदे। ये हिंदू-मुसलिम का विशय नहीं था, ये भारत के जए और विजए का विशय था और उससे भी बढ़ कर ये मूलियों का विशय था, कौन से मूलिय थे। एक मूलिय वह जिसमें भगवान राम उस मूलिय के पृथीग बनते ह जिसमें चार भाई है, पिता के एक बचन पर वन चले जाना, दूसरे भाई का जंस जाना, तीसरे भाई का खडाउ रखका शासन करना, एक ये परंपरा थी और दूसरी परंपरा वो, जिस बाबरी परंपरा में भी चार भाई थे, शुजा, मुराद, दारा और और वाले हो अपने घर में क्या देखना चाहते हैं भाई की खड़ाओं या भाई का सर इन दो मुल्यों के अंतर का ये प्रतीक था इसका हिंदू मुस्लिम से कोई नहीं था और मैं अपने विरोधियों को बताना चाहता हूं मानेवर उर्दू में भी एक रामायन डिखी गई है और उसमें इसी मुल्यों को अप्रिशेट किया गया है कि जब भगवान राम राजा दश्रत से अनुमती लेकर जाते हैं तो उर्दू के प्रसिद सायर चकवस्त ने और वो लखनू के रहने वाले थे उन्होंने लिखा है रुखसत हुए वो बाप से लेकर खुदा का नाम रुखसत हुए वो बाप से लेकर खुदा का नाम और राहे वफा की मनजिलें अवल हुई तमाम यानि उनको तो दिखा की राहे वफा की कौन सी मनजिलें हैं जो अवल हो रही है मगर क्या बताऊं महोदे एक फैक्ट पताना चाहता हूँ 22-23 दिसंबर 1949 की रात को जब सी राम लिला पर कट हुए तो सबसे पहले वो रोशनी किस ने देखी थी वो यूपी गवर्मेंट का एक सिपाही था जिसका नाम था अब्दुल बरकत उसने बाकादा मैजिस्टेक के सामने बयान दिया है कि रात में उसको दिब रोशनी दिखी और जब दिब रोशनी हटी तो वहाँ पर सीराम लला विराजमान थे अब्दुल बरकत को रोशनी 1949 में दिख गई मगर कुछ सियासत वालों को रोशनी 2024 में नहीं दिख रही है और मैं आपको बताना चाहता हूँ बाबरी पक्ष के पहरोकार थे इकबाल अंसारी और यह उधारता देखिए कि सब को बुलाया गया विरोध करने वालों को बुलाया गया ट्रस्ट के द्वारा गोली चलाने वालों को बुलाया गया और इकबाल अंसारी को ही बुलाया गया और इकबाल अंसारी प्राण परतिष्टा में आ गए उनका इकबाल तो बुलंद हो गया मगर इन लोग का इकबाल जमीदोज हो गया और मैं ये भी बताना चाहता हूँ उसका एक कारण है अन अ लाइटर नोट इसको कोई परसनल न ले मौदय ये कहा जाता है हमारे हाँ राम का तत्व या ईश्वर का तत्व कौन नहीं समझ पाता है जो कामी, क्रोधी, लोभी, खलकामी हो राजनीत में वो नहीं समझ पाता जो सेकुलर और वामी हो अब मैं ये बताना चाहता हूँ महोदय कि जो लोग कहते है भगवान राम ने अपने जीवन में ये मंदिर किसीज का परतीक है कई लोग एक आद कोई शब्द लेकर बगैर पढ़े हुए, बगैर उस भाशा को जाने हुए अपनी बात कहने लगते हैं तो मैं बताना चाहता हूँ भगवान राम ने कौन मेरा भक्त है इसका बाकाइदा उधारन दिया है उन्होंने लिखा है जात पात कुल धरम बढ़ाई धन बल परी जन गुड चतुराई इन दस चीजों से मैं नहीं मिलता मैं कैसे मिलता हूँ, भक्ती से मिलता हूँ ये सारी दस चीजों हो किसी के पास और भक्ती नहों तो उन्होंने का भगत हीन नर मोहे ऐसे जल बिन बारिद लागें जैसे अर्थात अगर ये सब कुछ हो जात पात कुल धरम बढ़ाईए हो भक्ती नहों तो ऐसा जैसे बादल हो उसमें पानी नहों इसलिए भगवान ने इस बात का संदेश दिया और मैं एक विशे और कहना चाहता हूँ जब राम मंदिर का निर्मान हो रहा था तो कहा जाता था साब वैग्यानिक प्रमान दीजे मैं बस एक विंदु विज्यान का भी और बताना चाहता हूँ ये विशुद्विज्यान है क्योंकि अगर आपने राम चरित मानस के शुरुआती स्लोक पढ़े हो अब आप ये बताईए कि आज हम समय कहते उनका exact time लिखा है जैसे आज हम time कह रहे हैं दिल्ली में कुछ और है लंडन में कुछ और है तो एक GMT green mean time बताए गया पर अगर आप से पूछा जाए time का absolute measuring parameter क्या है which is equally applicable on earth, moon, solar system and any point in the space it is only the relative positions of planet और भगवान राम का वो exact relative positions of planet जो आइंस्टीन का fourth dimension कहा जा सकता है वो लिखा है कि मेश राशी में सूर्य था मकर राशी में मंगल था तुला राशी में शनी था मीम राशी में शुक्र था और जब नासा ने अपने ट्रेनिटोरियम गोर्ड साफ़वेर में डाला तो पांचे आर 114 BC की डेट निकल आई इस से जादा किसी को सबूत चाहिए विज्यान का वो सबूत मिला और इतना ही नहीं मैं बताना चाहता हूँ जिन लोग ने अगर पढ़ी हो तो भगवान राम के जन्म के समय लिखा है कि चैत्र मास के समय शरद रितु थी अंगद बताते हैं कि अशुनी मास यानि आद के अक्टूबर के समय वसंत रितु थी और इतना ही नहीं कहा गया जब किश्किंदा से भगवान निकलते हैं तो धूम के तो टकराया था अमूल नक्षत्र से और जब एस्टो नामर्स ने इसकी गड़ना की तो वो ठीक डबल हो जाता है 14,000 साल पीछे आता है इसका मतलब प्रमान देखने हैं तो प्रमान जमीन के नीचे से भी निकले शाही फरमानों से भी निकले और आस्मान से भी निकले समस्त मर्यादाओं को पूर्ण करते हुए हमारे ये इस विशय के उपर आये और मैं एक बात और कह दू कभी कहा जाता था महार्ची बालमीक ने तो रामायन भगवान रामतित के पैदा होने से पहले लिख दी थी और कहा जाता है भविश में जाके लिख दी कहा जाता है गप है बकवास है कैसे हो सकता है महाभारत कहा जाता है वेद व्यास ने भूत काल में जाके लिखी वेशम पाइन के समय में अरे ऐसा कैसे हो सकता है मैं पूछना चाहता हूँ 1916 में आइंस्टीन की theory of relativity देने के बाद अब time travel forward, time travel backward बकवास है क्या अगर किसी ने science नहीं पढ़ी है तो उसे समझना चाहिए मगर मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ इसको कहके मैं कहना चाहता हूँ हमारे रिशीत रिकाल दर्शी थे और ये time time travel तो बहुत छोटी बात थी जो अब धीरे धीरे लोगों को समझ में आ रही है और मैं एक विशे और कहना चाहता हूँ हम सब ने भगवान राम के मंदिर तो देखा वहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा मंदिर कौन सा हनुमान गड़ी का आपने हनुमान जी के सैकुड हजारों मंदिर देखे होंगे इस देश में लवकुष का मंदिर देखा है कभी नहीं हमारे याँ पुत्र का महत्व नहीं है शिष्य का महत्व है भक्त का महत्व है हमारे यहाँ बाइलोजिकल सक्षेशन का महत्व नहीं है spiritual succession का महत्थ हुए इसलिए द्रोणाचारे के बेटे का इस्थान उचा नहीं है शिश्य का इस्थान उचा है इसलिए हम हर जगे गुरु शिश्य परंपरा की बात करते हैं पिता पुतर परंपरा नहीं होती भागवान राम का पचरितर इस बात का उधारन देता है कि हर जगे आपको हनुमान जी के मंदिर मिलेंगे वो भी राम से ज़्यादा मिलेंगे और मैं अन्त में ये कहना चाहता हूं महोदे एक बार एक डिबेट में वो कहने लगे कि वही यू आ टॉकिंग अबाउट दिराम टेंपिल, how does राम टेंपिल fits in the 21st century, emerging India aspires to become a technologically advanced and become the economic superpower with the youngest population, where does राम मंदिर fits in that? मैंने गा सुनियो महोदे हम 21 सदी में भारत को सिर्फ economic intellectual and military superpower नहीं बनाना चाहते हैं, हम world leader बनाना चाहते हैं, और जब world leader बनाना चाहते हैं, तो it should symbolize the certain set of values, which will inspire the world, और अगर सारे स्रेश्रतम मानवी मूल्यों का परतीक कोई एक होगा, तो वो भगवान राम का मंदिर होगा, जो विश्व के सबसे स्रेश्रतम मानवी मूल्यों का परतीक होगा, कैसे? मैं आधुनिक जो पॉलिटिक से बताना चाहता हूँ, आज कोई एक देश किसी पर अटेक कर रहा है, रषिया यूकरेन के लड़ाई चल रही है, चाइना का, टाइवान के साथ प्रॉब्लम चल रहा है, इराक और उसका चला क्या है डिप्लोमेसी में? नमबर वन टिपटी बैठाया, यानि सब्जूगेशन किया, नहीं, कोई ट्रीटी साइन कराई, डॉमिनेशन किया, नहीं, तो मैं कह सकता हूँ, आज के जियो पॉलिटिक्स वर्ड में जब ट्रैश अफ सिविलाईशन कहा जाता है, तो उसका इतिहास बना है, और ये हमारी सरकार, और मानी पुर्धान मंत्री जी की उस द्रड़ इक्षा शक्ति का प्रतीक है, जिसके लिए कहा जाता था, अरे तीन सो सत्तर कभी हटेगी नहीं, राम मंदिर कभी बनी नहीं सकता, मगर ये वो लोग कहते हैं, जो सरकार को बधाई देते हुए, श्री राम जण भूमी न्यास ट्रस्ट, हमने बहुत साफ कहा था, हम मंदिर नहीं बनवा रहे, मंदिर न्यास बनवारा, हम सिर्फ मार्ग परशस्त कर रहे हैं, दूसरों ने कहा था, कि हम वो पनवार हैं तो हम सिर्व उनके लिए कहना चाहते हैं प्रदान मंत्री जी की तरफ से कि अंगार हार उनका जिनकी सुन हाक समय रुख जाता है अधेश इधर कर देते हैं इतिहास उधर मुड़ जाता है धन्यवाद है आदेवाद मानी